बाल कृष्ण लाल कीजे स्री गणेशाय नमहा श्री शारस्वत्य नमहा श्री गुरुब्यो नमहा ओम् नमों भगवते वाशुदेवाय क्रिष्ण कनया लाल कीजे ठाकोर जी मंदिर मा बिराजे तेथी सांती नहीं मडे पन ते ठाकोर जी आपनी बुद्धी मा बिराजे तोज सांती मडे छे जे विरिते संसारना विशयो बुद्धी मा राखो छो ते विरिते बुद्धी मा भगवान ने राखो तो जीवन कृता अर्थ थेई जाए मालन तोपली मा फड राखती तेम तमे तमारी आप बुद्धीरुनी तोपली मा प्रभूने राखो बाल क्रिष्ण पांच वर्षना थया चे बाल क्रिष्ण ने व्रंधावन जवानी इच्छा चे गोकुड मा थता उत्पातो जोईने उपनंद काकाय सूचन करियों के आपने बदा बाड कोन लई बीजे स्थड़े रेवा जगिये आई थी थोड़े दूर व्रंधावन नामनों एक वन चे ते रेवाने माटे बव योग्यों चे आई सूचन बदा ने गम्यों चे बाल कृष्ण साथे बदा व्रंधावन मारे वाव्या छे व्रंधा एकले बगती व्रंधावन एकले बगती नुवन बारक पांच वर्ष नो थाए एकले तेने गोकुड मा थी व्रंधावन मा लई जाओ एतले तेने बकतिना वनवाली जाओ बाड़क ने 5 वर्ष पूरा थया पछे लाड कर्शो नहीं लाड़ नो समय गोकुडमा पूरो थयो जे माबाप बाड़क ने शारा संश्कार ना आपे ते माबाप बाड़क ना वेरी चे जे माबाप बाड़कने धर्मनु शिक्षण ना आपे, भगतिनु शिक्षण ना आपे, ते माबापने बाड़कना दुश्मनज समझवा बाड़कनु रदे खुब कौमण होये छे तेने जे बाजु वाड़ो, ते बाजु ते वर से माटे बाल्या अवस्थामा बाड़कोने सारा संस्कार आपो सारू सिक्षण आपो तो जुवानी माटे बगड़ से नि ए संस्कार येनू रक्षण कर से क्रिष्णने उपनन्द काका वनमा लई जाये से जेने ज्ञानी वयोवरद संतोनो संग होय तेने पतन निभीक रहती नथी एकलो वेचो आजाये तो पड़वानी भीक रहेशे कोईनो आजपकड़ीने चालो तो पड़वानी भीक क्यारे रहेशे ने इश्वरनो आजपकड़ीने चालो तो पड़वानी भीक कदापी रहेशे ने वरंदावन मा एकला न जाओं पन बिजाने पन सतकर्म मा प्रेर्ना आपकुई माट्य दो गोपियो साथे वरंदावन मा गया छे वरंदावन मा गोवर्दन पर्वत अने यमनाना किनारा ओजोई राम क्रिष्णने गणो आनंद थह योचे वरंदावन माव्यापची भगवान वत्ष पाल थयाचे बाड मित्रों साथे तेव वाचरणा चरावेचे यमुनाना किनारे बाड को अने प्रकार्नी रमतोर मेचे भगवान पहला वत्ष पाल बनेचे अने पची गोपाल बनेचे पहला वाचरडा चरावेचे, पछी गायो चरावेचे, कोई-कोई वेडा भगवान बंसी बजावेचे, अने जुधा-जुधा प्रकार निरमतो थी गोप बाड़कोने आनंद करावेचे, जीव मात्रने स्रिक्रिष्ण बंसीना द्वनिथी बोलावेचे, पण महक विशयो मा फसायेला जीवने ए साद संब्णातो न थी, जवना जिनो किनारो चे, त्यां बकाशूर आवेचे, अने वत्चाशूर पन आवेचे, बकाशूर एकले दंब, अने वत्चाशूर एकले अग्ण्यान अंधस्रदा, भक्तिमा आबे विगनू आवेचे, बकाशूर एकले बगलाशूर, बगलो ए दंबनू प्रतिक छे, तेथी तो दंबीन बदा बग बगत कहे चे, दंब समान कोई पाप नथी, बिजा बदा पापो माटे प्रायस्चित छे, पन दंबनू प्रायस्चित नथी, जवनो स्वांग उपर्थी शारो चे, पन करणी जैनी मेली छे, तेषी बधाज बकाशूर छे, बगलाशी चांच मालोब छे, किर्तिनो लोब हॉइ, अने दंब आवेज छे, माटे दंब थी खूँब चेत तारे हुँँ, बगतिना किनारे पन दंब पैदा थी जाये छे जिम जमना जिना किनारे किनारे बकाशूर देखाये छे तेम एक समय श्रीहरी गोक बाड़को साथे वाचरना उचारवा वनमा गया छे वनमा ते उजात जात नी रमतो रमवाला गया छे त्यां गोक बाड़कनू भाग्यतो जू जेना धर्शन योगियों ने पन दुरलब छे ते पर ब्रह्मनी साथे ते ओर मी रहा छे एवाम अगासूर ते आवेओ अगासूर ने कंसे मोक्लियों अतो बकासूर और पुत नानो भाई है तो अग एटले पाप जे आग्णियान ने दंब होई ते पाप आवे छे अगाशूर आवयो अगाशूर मोटा अजगर्नु रूपलाईने आवयो अने सर्व गोप बाड़कोने जवानी इच्छा थी मोग भाड़ीने मार्गमा सुतो अगाशूर अजगर्ना मुखने आकोई पर्वतनी गुफाचे एम मानी ये बाड़कोतेमा प्रवेश करवा थायाचे पन कनयो बधा थी मूखी कनयो ये बधायनो मूखी एटले बधा क्या एक कनया तुँ आगड़ था बाड़कोने श्रद्दा छे क्या मारो कनयो साथे होई तो पछी अमने क्या ये जवानो डर न थी क्रिश्न ना मुख सामे जोता हस्ता हस्ता हन तारियो पाड़ता पाड़ता गोप बाड़को ओजगर ना मूख मा पेशी गया थे गोप बाड़कोने बचावा भगवाने अगाशूर ना पेट मा पन प्रवेश करयो थे गम्मे त्या जाओ, गम्मे ते कार्य करो, पन भगवानने कायम साथे राख जो एने मुखी करिने आगड करशो, तो तमारो जय जय कार्थ से माटे प्रभूने साथे लईने फरो प्रबून एटले ठाकोर्जीनी मूर्तिन नही पण अंतर मन मा रहेला ठाकोर्जीना स्वरूपन लईने फरो अगासूर ना पेट मा प्रवेश करयो त्यारे बाढको ताड़ी पाड़ता पाड़ता गया आता भागवत मा समाधी भासा मुख्या छे लवकिक अने परमत भासा गउण छे एले भागवत नो अर्थ जेने समाधी नो अभ्यास छे तेज समझी सक्षे विलास इने बागवतनों और्थ समझुव बहु मुश्केल छे तारी ये नाद ब्रह्म छे नाद ब्रह्म हने नाम ब्रह्म थाए त्यारे परब्रह्म प्रगट थाए छे एकले बदा बाढको तारी पारता पारता गया छे श्वाध्याद परिवार नू एक गीत छे तारू गीत गावा मने भाव दे मने तारू गीत गावा खाजे भाव दे मने मारू गीत तुझ माला गित शपी दे मने मारू गीत गावा खाजे भाव दे मने मारू गीत तुझ माला गित शक्ति दे मने जंखे छे मन मारू बेटवा प्रभूजी अर पूतन मारू चरणे प्रभूजी तारू काम करवा खाजे भूदी दे मने तारू गीत गावा खाजे भाव दे मने मारू गीत तुझ माला गित शक्ति दे मने ये भरमात्मा तारू गीत गावानी मने शुक भी आपजे मारू चित सदा तुझ माला गे लू रहे ये भी शक्ति मने आपजे शरण शारगानू प्रिदों में प्रभूजी मार्त पुझवानू व्रत शे प्रभूजी व्रकिस्थिर करवा काजे भित्या दे मने तारू गीत गावा काजे भाव दे मने जीवन सजाव्यू जेने प्रभूजी मस्तक नमावू तेने प्रभूजी भव भव दादा संग जन्म दे मने तारू गीत गावा काजे भाव दे मने मारू चीत तुझ मा लागे शक्ति दे मने हाम अगासुर न पेटमा बाड़क कर्यों तर तारी पारता पारता गया छे नाद ब्रह्म अने नाम ब्रह्म एक खाए त्यारे परब्रह्म प्रगत खाए छे अंदर जई भगवाने विशार रूप दारन कर्यों एटले अगासुर ना प्राण ब्रह्म रंदमा थी बहार मिकड़ा छे अने बाड़को ते मजवा छरड़ाओ बहार आव्या छे अगेटले पाप अगासुर एप पापनू शरूप छे पाप माँ पाप साथे रम्ये छे ते अगासुर छे पाप करवामा जे सुख माने ते अगासुर गेटले गवार जोवामा आवे छे के पापी सुख भोगव तो आवे छे पन आतो तेना पूर्व जनमना कैक पुन्यनू फड़ छे आम मानू बाकी पापनू परिणाम दुखज छे पाप करनारो कोई दिव सुखी थयो नथी औने थवानो नथी कोई पुन्य सारी जीव दुखी देखाए तो समझ मुँ के तेना ते अगाउना जनमना कोई पापनू फड़ भोगवे छे पुन्यनू फड़ दुख नथी पाप माथी छुटू आमाटे प्रतिकूड निसामे अनुकूड ता उभू करो मनुष्यने कोई-कोई वार मुँ पाप करी रयो छो तेनू भान थाये छे छतापन ते पाप छोड़ी सकतो नुथी पापना पंजामाथी छुटू मूँ बव कठन छे अती सै पुन्यनुजोर नहोए त्या सुधी पापनी आदत छुटती नखी माटे ज्यांसुधी इंद्रियो पाप करवानी इंद्रियोने आदत पलीचने त्या सुधी तेने भग्तिरस मर्शे नहीं पाणी ना लोटा मा दूद बरू हसे तो पाणी न बाहर काडी नाखूंज परसे, मन मा पाप नोविचार आवे तेज क्षणे न कापी नाखो, कदा आज पाप थाई जाए तो प्रभु पासे रडी पड़ो कि हे प्रभु मारा पापोर्नी क्षमा करो, अंतर थी रडशो तो प्रभु बहु दयालू छे, दया करशे पाप मो सामे फाली ने उभू छे, अगासूर अजगर रुपे आवे लो, मनुष्य सावचेत न रहे तो पाप रुपी अजगर तेने गड़ी जाये छे, ए गड़वा तयार जू भो छे, पाप सरिर मा करशे, तो पचिये तमने छोड़ से ने, जेना मन मा पाप घर मा पाप छे, त्या परमात मा होता न थी, एतले पाप मा ने घर मा स्थापवा होई, तो पापो थी खूब दूर रे जो, अजगर ना मुख मा पेठेला गोप बाड़ को जाते बार निक्रिता न थी, श्रिक न ते ओने बार काडे शे, पाप रुपी अजगर ना मुख मा गएलो कोई जीव, जाते बार निक्रिता निक्रिता ने, अजगर ना मुख मा गएला बार को ने, अजगर ना मुख मा गएला ने, बाहर नो मानस बार खेची शके, पाप मा थी भगवान बचावी शके, शद प्रभूज तेमा थी उगारी सकेच। प्रभू सीवाय बिजा कोई निये ताकात न थी। पाप औने साप सरखाज छे। शाप करणे के तरतज जे अंग उपर साप करणे होई ते अंग ने जुठु पाड़ी देवामा आवे। तो सरिर्मा जैर प्रसरतु अटकी जाए औने बची जेवाये। एज प्रमाने पापनो मनमा वीचार आवे तो तेज क्षणे तेने कापी नाखो नए तोज पाप मार्थी बची सकासे। जयां सुधी मन छे त्यां सुधी पाप करवाना प्रसंगो आउवाना। वनमा जसो तोय त्यां पाप डाचु देखासे। पाप दर्ती थी आकास सुधी व्याप पहलूंचे। अघाशूर नो एक ओठ दर्ती पर हने बिजो ओठ आकास ने अड़ेकतो होतो तेने। पाप पेट मां एकले अजगरना मुख मां जाये ते बाहर आविशक्तो न थी। पाप लल्चाव नारू होये छे। जे नकरू होये ने जो नकरू होये ने तो होये ते थाई जाये छे। त्यारे पण प्रभूने भुलसो नहीं आबवु शुक्ष्म भाबत छे। आनो अर्थ ए नथी के भगवाननु नाम लईने पाप करूं। परन्तु मानुईनी लाचारी पाप करवा प्रेरे त्यारे पण प्रभूनो आस पत्रए छोड़ वोल। कोई पन क्रिया सब्दो चार्वगर कति नथी। कदा चीत जीब थी नई तो मन्थी उचार ठाये छे। पाप करवानी ख्षण पेला तो पाप नो जीब थी अथवा मन्थी उचार ठाये छे। ते जे क्षणे तेने कापी नाखों। पहला विचार बगडेचे अने पचिवानी बगडेचे अने पचिते वर्तनमा आवेचे पाप मनमा आवे त्यारे मनने धिकारो ठंदा जड़सी श्नान करो पचिप परमात्मानू किर्तन करो ये नाथ मने आ काम बव पजवेचे क्रोद मने छोड़तो नथी आलोब मने वस करेचे हे नाथ क्रुपा करो शाचा आरदेथी प्रात्ना करशो तो प्रभूस जरूर रक्षन करशे संतो सतत प्रभूना नामनो उच्चार करेचे तेथी तेना थी कोई पाप थतू नथी पापना बड़ागड मानसनी केवी लाचारी छे तेने आसरैनी गुफा समझे छे नेक तेमा गूशे छे अगासुर ना पेटमा जेवानी इच्चा होय तो भले जाओ पन ताड़ी पाडता जाओ परमात्मानू नाम श्मर्ण करता जाओ बढ़ाँ समझे छे के असत्य बोलवू ते पाप छे कोई ना दिलने दुबाववू ए पाप छे पन पाप थाई जाए छे पाई पहलो सिधान्त मुख्य छे के पापने कापीज नाखो मन थी शरीर थी पाप थवानू छे एम जारे लागे त्यारे मनमा भगवानना नामनू किर्टन करो परमात्माने साथे राखी अने पाप करे तेनी वासना छूटे छे पापनी आदत छोडवानू आ एक जूपाए छे भगवाननी प्राष्णा करवानू बाड को तेथी तारी पाड़ता क्रिष्ण किर्टन करता करता अगासूर ना पेटमा गयाज एवालाचार वनीने के बोडवाई ने पाप करो त्यारे परमात्माने साथे राखो प्रभुने कहो के मैं पाप करियू पन साथे आप था एटले मने सजा करो और एक समापन करो पाप करया वगर नरेवाई तो स्रीक्रिष्णने परमात्माने साथे राखी ने पाप कर जो तो भगवान तमने बचावेचे बचावशे आ सिधान्त कनिष्ट छे उत्तम सिधान्त तो एछे के कदापी पाप करवू जोई नहीं पापनो विचारपन न करवो भोगव्या विना जेनो नास्थ तो नथी ए पाप पुन्यनो भोगव्या वगर नास्थ है शके छे पुन्य भोगवातो जन्म लेवो पढ़े छे तेछी तो भुरुषियों ने केवड पुन्यने पन स्रिकृष्णारार पन करवो पढ़े छे पुन्य स्रिकृष्णार पन थाई सके छे पन पाप तो भोगवेज छुटको भोग्या वगर प्रारब्ध कर्मनो ना स्थतो न थी कोई महापुरुष संत पुरुष कुरुपा करे तोज पापनी वासना छूटे छे संत पुरुष नी धाल लोट तोज बचाये छे एतो जानिकी वात छे के अंतरात्मानी पाप करवानी इछाज नहोई तेम छता पाप ठई जाये छे गितामा पन अर्जुन नो आज प्रस्ट न छे आ सनातन प्रस्ट न छे भगवानने पूछेशे मनुष्यनी इचा नहोए तेम झतना शाथी प्रापमा प्रवाईचे आने पाप करे चे पाप करवानी इचा नहोआ छतना तेने केम पाप करूँँ पड़े चे प्यारे भगवान समझावे छे के कामने क्रोध रजोगुण माथी पैदा धैला छे, औने ते मानसना मोटा सत्रू हो छे, ते मानसने पाप माँ गशली जाये छे, इतला माटे रजोगुण ओचो करो, सत्र गुण खुब वधारो, पाप माथी बच्वानों रस्तो छे, बारको अगाशूर ना मोमा ताली पाडता पाडता प्रवेश करेचे ताली पाडवाथी एमनो नाद ब्रह्म मा लए थाएचे पने पछी पर ब्रह्म मा मन नो लए थाएचे अगाशूर नो वद भगवाने पांच वर्ष नी उमरे करेलो तेम छता अगाशूर वदनी कथा गोप बारको ये पोतानी माताओने छठा भगवानना छठा वर्षे कई छे एतले के एक वर्ष पछी कई छे आनू कारण पन समझवाजियों छे बागोतनी समाधी बासानो अचमत कार छे शुक्रेव जीने समाधी मा एक कारण देखाए छे तेओ कहे छे के ब्रह्मा आ गोप बारको नू अपहरण करी गयेला अने एक वर्ष पछी गोप बारको ब्रह्मलोक माथी पाछा आव्या तेथी तेओ या कथा पोतानी माताओने एक वर्ष पछी कहियेती परमात्मा दिव्य रष स्रूप छे तेथी रषो वैव सह अर्थात रष एज एम कहे छे तेनी साथे मिलन ए रास रास एकले ब्रह्म मिलन ब्रह्म सबंद रास एकले कृष्ण सबंद गायों इच्छा हती अमारे प्रभू साथे एक थवूँँछे जेथी कृष्ण वाचरणा बनी अमने धवड़ावे अने हमें कृतार्थ थाईए अमारों ब्रह्म सबंद थाए गायने वाचरणो दावेचे आदोईत केवूँँछे ते बिजा कोई जानी सके नहीं एक घाय जाने अने वाचरणो जाने गोकुड माँ व्रद्धा गोपियों थी तेनी इच्छा हाती क्यामी कनयाने रमाडिये आ गोपियों मन्थी श्रीकृष्ण ने मड़ती मांसिक मिलन माँ खुब आनंद छे पड़ प्रत्यक्स मिलन नी उतकंठा आ गोपियों ने थाये चे अघासोर ना पेट माथी वाचरणाओ अने बाड़को बार आव्या बाड़को कनयाने कहे चे कनया अमने भूख लागी चे अमारे जम्मू चे त्यारे भगवान श्रीक्रिष्ण कहे चे कि चालो आपने यमना किनारे भोजन करे वाचरणा भल निरात करे भगवान श्रीक्रिष्ण नी चारे बाजुए बाड़को एक बिजाने अडीने बैठा चे पद्म व्युह साथे बाड़को साथे भोजन करवा बेठाचे पद्म व्युह कमड ने जेम प्रत्य बाड़क नीचाचे कि उस्री कृष्णने स्पर्ष करो कन याने मारा घर नी सामगरी आरोगाओ दूर बेशे तो ते क्यम थेई सके एले कमड ना गरबनी जेम मध्यमा स्री कृष्णन चे आम परमात्माय दरेक बाड़क ने एवो अनुभव थयो कि उतारी पासेज चो स्री कृष्णने राश्ली रामा प्रत्य गोपी ने अनुभव करावयो कि उतारी साथेज चो तेज प्रमाने गोप बाड़कों ने पद्म विहुनी रचना करी अनुभव आपयों के भाई उतारी साथेज बेठेलोचु उतारी पासेज बेठेलोचु इश्वर दूर जायतो आनंद मड़तो नथी प्रत्यक गोप बाड़क ने स्पर्ष नो आनंद आपयों छे ब्रम्ष पर्ष वगर आनंद नथी इश्वर सर्वन एक सर्खो आनंद आपयों छे मनुष्य आपवाम विशमता राखे छे परिक्षित कहे छे परमेश्वर जोया वगर आपयों छे अरे इश्वर आपवा बेशे छे त्यारे बे आथवाणों लेता पण थाकी जाये छे इश्वर यग्यनों भोगता छे यग्यमा आवाहन करवा छता पन गणिवार परमेश्वर भोजन करता न थी त्यारे आजे साक्षात परमात्मा स्री बाणकों साथे भोजन करे छे परमात्माने वश करवानू शाधन ते प्रेम छे उत्तम मां उत्तम वस्तु भगवान ने आपवी एज भगती छे एज सुद्ध बाव छे आप्रमाने गोप बाणकों कनई यानि कहेचे के लाला आ जलेबी उतारा माते लावेव छो कनई यो जवाब आपेचे उँ एकलो नही खाओ थोड़ू थोड़ू बद्धा ने आप आप्रमाने गम्बत करतां करतां बधा बाणकों स्रीक्रिष्ण ने जमाडेचे अने बाणकों साथे बेशी अने स्रीक्रिष्ण जमेचे जीव जारे सर्वस्व छोड़ी परमात्मा साथे प्रेम करेचे पोतानु अभिमान छोड़ेचे जीव जारे पोताना जीव पनु भूली जायेचे त्यारे इश्वर पन इश्वर पनु भूली जायेचे अने जीवनी साथे रम्मे छे, जीव अभिमान मां हुँ पणु राखे, जीव माने के हुँ तो सास्त्री, हुँ तो ज्ञानी, हुँ तो भगवान तेने कहे छे के उतारो दादो लागूँ छे, परमा माने प्रसन करवा होए, तो तेनी पासे बालक बनीने जाओ, अभिमान राखीन नहीं। तेमने चारे तरक गेरी ने बेठा आता। तेमने चारे तरक गेरी ने बेठा आता। पण खाती वक्ते भगवान ने भुली ने जे खाये। भगवतार पण कर्यावगर जे खाये। ए पाप खाये छे। अगासुर ने भगवान नो मोक्ष आपयो छे। तेथी ब्रह्माजी विश्मय पाम्या तेमने आ गम्यू नहीं। तेथी जोवा आवया क्या कन्ययो छे। आ कन्ययो कोण छे। कोण जे आवा पापी नो मोक्ष करिदेच। ब्रह्माजी ज्यारे आवया तेथी श्त्रीक्रिष्टन बाड़कों साथे भोजन करी रयाचे। आनंद प्रमोद करी रयाचे। आव रज बाड़कों मा एक भ्रामन नो छोकरुपणा आवतो हतो। तेनु नाम मधुमंगल हतो। मधुमंगल ते सांडिल रूशी नो पूत्र हतो। यसो दाजी यसांडल रूशी ने कहिँ। कि तमारा बाड़क ने रोज मारा घेर जम्मो अमोकल जो। इला मधुमंगल रोज जम्मो आवे चे। यसो दाजी तेने प्रेम्थी जमाले चे। आजे कनेयो मदुमंगल नी पाचर पड़े होचे, के तुरोज अमारा गर्णू खायेचे, मने तो कोई दियुस तारा गर्णू खवडावतो नथी, मारे आजे तारा गर्णू खाऊँचे, मदुमंगल दोडतो दोडतो माँ पासे आवेचे, मानु नाम पूर्ण मासी, धर्मा काई रशोई बनावी न थी। धर्मा काई रशोई बनावी न थी। धर्मा काई रशोई बनावी न थी। पुर्ण मासी पतीमा परमेश्वर्नी भावना राखता आता। पती भोजन न करे। येदले पती उरता श्त्रीनो धर्म छे के तेने पन भोजन न करो। येले पुर्ण मासी पन फड़ा आर्थी चलावी लेशे। घरमा छोकरो हतो ते नंद बाबाने घरे जम्मुआ जाए। येदले घरमा काई रशोई थाए नी। जीवन मा जरूरियात जेम जेम ओची करशो येम इम पाप गट से। बहुग वद से तो पाप वद से। बहुग गट से। आदत अने आजतने वदार्शो नहीं तो खुब शूखित से। आ जोईये नो अंत जावतो नथी। आ जोईये तेर जोईये हम कहोचू पन भगवान जोईये हम कहोचू तो बधू जोईये ए बधूये मा समाई जेसे। ये जोईये तो बधू जोईये समाई जेसे। पुर्ण मासी मदू मंगल ने कहे छे बेटा घर मा काई नथी, कने या नमाटे उस्षू आपू, तपस्वी ब्राह्मन आजाचे कवरत कोईनी पासे कशू मागू नहीं, अ परिग्रह वरत एटले कशू संगर्मू पन नहीं, घर मा काई नथी पर मदू मंगल कहे छे मा कईक तो मने आप, पुर्ण मासी घर मा काईक ने काईक होए, तो ते सोध्वा लागया छे, त्यां घर मा थोड़ी छास मड़ी छे, ते छास मटकी मा भरी ने आपी छे, परमात्मा कोई दिवस जोता नथी, कि आमारा माटे सू लावे छे, पने हे जुए छे कि केवा भाव थी आवे छे, वस्तु ने जुए जीव अने केवड भाव ने जुए ते जी इश्वर छे, मधुमंगल छास लही ने आवे छे, पर ते छास स्री कृष्ण ने आपतायने संकोच थयो छे, तेक ले मधुमंगल ते छास पोते ज पी जवा लागयो, स्री कृष्ण ने नजर चास पी जाएचे, चासमने आ, पड़ मधुमंगल साहित हूपर्तो नथी, मधुमंगल उतावडे उतावड टी चास पी वाला आगियो, कनए यो दोड्तो आवेँचे, मधुमंगल एक दम्मों महांगली खाली करी नाखी, पड़ मोडामा ने चास नो रेलो निकपीडियो, क नहीं तेनु मोधु चाटवाला गयों छे। भगवान स्रीकृष्ण मधुमंगलनु मोधु चाटता हता ते वक्ते ब्रह्माधी आकासमाथी आदाचे। कन यो मधुमंगलने कहे चे तारी एठी छास मडेने तो मारी बुद्धी सुद्रे। तारा पिता ब्रह्मन छे, महान तपश्वी छे। स्रीकृष्ण बाड़क साथे भोगी छे, योगी साथे योगी छे, ग्णानी साथे ग्णानी छे, औने भोगी साथे भोगी छे। कन योगी बाड़क ब्रह्म गिन्या निवातो करे, ते ब्रह्म सत्य है, जगत मिथ्या है, तो तेवो कही समझे नहीं, बाड़कोने आविवात गमे नहीं। एटले माखण निमित थी भगवान आग गोप बाड़कोनु मन हाराई छे, तेमना मित्र बने चे, और अना यासे तेओने ब्रह्मानु भव करावे चे, स्रीक्रिष्ण मदु मंगल्ला मोडापर निछास चातना जोई, और ब्रह्मा जिने आश्चरे थे युँँँछे, कि आँ भगवान छे के कौन छे, आतो गोप बारकोन मोडा चातने छे, आते कही इश्वर होई सके, इश्वर ना शूँँआ आवालक्षण होई, ब्रह्मा ने शंका धाये छे, आज ब्रह्मा क्षिर सागरमा भगवान ने अवतार लेवानु कहवा गया आता, प्रभु देव ब्रह्मनो पारपावमो शक्य छे, पन शगुन ब्रह्मनी लिलानो पारपावो खुब मुश्केल छे, एव तुलसीदास जी कहे छे, ते बिल्कुल सक्ते छे, शगुन ब्रह्मनी अटपटी लिला जोता, ब्रह्मा ने मोह थाये, तो पजी सावाने मालुईने मोह थाये, त अश्चरे में आश्चरे छे ब्रह्मा जी ए विच्छारियों कि आ इश्वर आ कृष्ण इश्वर के साधारन देऊ छे तेनी आजे लेऊं परिक्षा करों मारा जे विच्छरुष्टी बनावता आवड से तो मानिस के क्रिष्ण से क्रिष्ण चे वाहरे आतो विद्यार्थी गुरुजी नी परिक्षालेवा मागे चे एकले ब्रह्मा जी वाचरणाओने मायाथी उठावी ब्रह्मलोक मागया चे बाड को कनेया ने कहे चे कनेया कनेया आपणा वाचरणा देखाता नथी क्रिष्णे कयू तम तमारे भोजन करों वाचरणा ने लई आविश्ट क्रिष्ण वाचरणा ओने सोध्वा जाये चे तेज वक्ते ब्रह्मा बाड को ने उठावी ने ब्रह्मलोक मा लई गया आक था पाक्षण बिजू पन थोड़ू करहस्य चे भगवान सामे द्रश्टी राखी, स्री कृष्ण मा द्रश्टी राखी बाड को भोजन करता हता, त्या सुधी खुब आनंदतो परसु तेव वाच्रडा नी चिन्ता करवा गया तेवनी वाच्रडा तरफ द्रश्टी गई के ब्रह्मा ए तेवने उँचकीन ब्रह्मलोक मा मुक्या गोप बाड को काड ने आदिन थया, ब्रह्मा नी माया ने आदिन थया, ब्रह्मा ए काड नुशरूप छे संसार ना विशयों मा नजर जाए तो ब्रह्मा रूपी काड जीवने पकड़ी सके छे माटे बोजन बहु स्वादवारू नहों जुए बोजन गणू स्वादवारू हसे तो वधारे खवासे औने बजनमा आड़स आउसे स्वादवारू बोजन असे तो बूख असे तेतलूज खवासे बोजन एब भजननू साधन छे भजन मा मन राखी ने भजन करो तो बोजन पन बजन बने चे स्ट्रिक्रिष्ण ने वाच्रणावों सोधया पड़ वाच्रणावों मढया नहीं एटले पाच्रा आवया आवी ने जुये चे तो बालको पन न मढये स्ट्रिक्रिष्ण समझी गया आप भ्रह्मा डोशो मारी पाच्रण पड़े ओछे पड़े ने खबर नथी कि हूँ तेनो दादो लागूँ छू दादा खराज तो बड़ी विष्णुनी दूटी माथी कमड उत्पन थयू अने ते कमड माथी ब्रह्मा थया एटले विष्णु थया ब्रह्मा न दादा बाप नाए बाप दादा आए अवे पोतानी करामत देखाली इसे ब्रह्मा पंच महाभूत न उत्पन करे त्यारे ब्रह्मा शुरूष्टी रची सके छे ब्रह्मा पंच महाभूत रची सकता न थी पड़ प्रभूने तो मात्र प्रभूतो मात्र संकल्प शुरूष्टी रचे छे द्रवपदी नी सारी कई मील्वा थी बने लिया थी तेतो संकल्प थी उत्पन थय थी स्री कृष्ण जे सारी रूप्य थया आता जेने इश्वर था के तेने कोणु उगाड़ी सके उगाड़ो पाड़ी सके आतो स्री कृष्ण नों संकल्प तो स्री कृष्ण नी लिला थी गोप बाड़कोनी कामडी कृष्ण लाकडी स्री कृष्ण गोप बाड़कोनी कामडी स्री कृष्ण लाकडी स्री कृष्ण काननी वाडी स्री कृष्ण अने आतनु कडूपन स्री कृष्ण गायोनी इच्छा स्री कृष्ण परमात्माने मडवानी आती आथी वाचरणू स्वरूपे स्रिक्रिष्न दार्ण करिऊ छे वाचरणानू स्वरूप स्रिक्रिष्न दार्ण करिऊ खरा वाचरणा तो ब्रह्मलोक माहता जे वाचरणा होई स्थनपान छोडवू पडियों हतो ते पन आजे गायोंने दाववा लागया छे अने गायों पन मोटा मोटा वाचरडाओने प्रेम्ठी दावरावे चे आजो इबलरामने आस्तरे थयू अंतर मुख द्रश्ती खरीतो वाभाईवा आतो एक एक वाचरडामा स्रीक्रिष्ण चे वरद गोपियो जैने स्रीक्रिष्ण ने मणवानी इच्छा चे तेओ आजे बाढकोने उठावी आलिंग नापे चे कारण के गोप बाढकोन अवेश्ण माँ शाक्षात स्रीक्रिष्ण चे असल गोप बाढकोने तो ब्रह्माजी लई गया आता गोपियो परक्रिया हती एम मान्यो नथी परक्रिया भाव मान्यो चे स्रिक्रिष्ण सर्वना पती छे, एतले राष्मा कोई गोपी परकिया न हती, वरजमा गोकुल मा परकिया गोपी हती नहीं, कारण के प्रभु जारे वत्सलिला करता हता, त्यारे सानिल्य रूशी आग्न्या करी, त्यारे स्रिक्रिष्ण गोप बारकोना रूप धार्न करेला एतले आ उत्तम समय छे, माटे दरेके पोतानी कन्यावना लगन आ वक्तेज करी नाख्या, दरेके पोतानी कन्यावना लगन आ गोप बारको साथे करी नाख्या, एतले सर्वना लगन परमात्मानी साथे थया, एतले रासलिलामा कोई परक्रिया गोपी अतीज नहीं, स्रिक्रिष्ण माटे परदारा कोई होई सके नी, कारण स्रिक्रिष्ण सरोवर चे सर्वनापती चे भगवान स्रिक्रिष्ण वाचरडा आने बाडको ना रूप दारन करया अने गायोने ब्रम्स बंदनो लाभापयो चे अने व्रद गोपियों ने ब्रह्म सबंद करावयोच आम आखो विश्व विश्णु रुप छे एवात प्रत्यक्स थाई गेई छे ब्रह्म लटका तरे ब्रह्म पासे आम नर्शी मेहताय गायू ते केटलू बदू साचू छे वेणु गितमा कुमारिका गोपियों साथे राश यग्यपत्मियों ना प्रसंगमा विवाहिता गोपियों साथे राश गोवर्धन लिलामा वरद गोपियों साथे राश राश लिलामा सन्यासिनी रुशी रुपा गोपियों साथे राश परंतु त्रोन राश मुख्य छे गोप बाड़कों साथे, गोवार्मित्रों साथे नाराज, गायों साथे नाराज, और गोप यूतियों, गोपियों साथे राज राज एटलेशों परमात्मा ए रस्वरूप छे, ए रस्वरूप इस्वर साथे तादाम्यों एनू नाम राज जीवनु परमात्मा साथे नुम्मिलन ए रास छे रसात्मत इष्वर साथे अबिन भाव थवो ए रास छे रसस्वरूप इष्वर साथे सबंध थाए ए रास छे स्रिक्रिष्ट में आ लिला मा धरेक्ने मुग्द करी हरस्ने लाणी करी छे आ सर्वदय लिला चे, आ लिला मा प्रभुय सर्वन एक सर्खो आनंदा प्यों चे, स्रिकरिष्ण जारे गोप बाड़को अनि वाच्रड ना रूप धारण करया, त्यारे गोपियो ने पोताना पुत्र उपर पहला करता पड़ त्यारे अधिक वाल थाये चे, गायो पर पोत आवन मा फरी थी जो आवया, के वाच्रड ना अनि गोप बाड़को विनात्या सूप परिष्थिती बनी छे, पन ब्रह्मा जी ये जोईू, तेमने बदू पूरुव वत्त चाहलतू जोईू छे, एज गोप बाड़को, एज वाच्रड आओ, स्रिकरिष्ण बधा वाच्र आनि गोप बाड़कोनी साथे रमता आता, ते जोईने ब्रह्मा जी विच्यार मा पड़ी गया, के आखरों के ते खरों, वाच्रड आ तथा गोप बाड़कोनी तो ब्रह्म लोकमा मुकी ना आवयो जो, ते साच्रों, के मने आई आज ये देखाये चे ते साच्रों, एके पासो ओचो नथी, एके स्वरूप मा कई भेरभार नथी, ब्रह्मा विच्यार मा पड़ी गया, क्या मा साच्चू कयों, आके पेलू, गिणानी कुरूषो पोताना आत्म स्वरूप मा जी छे, भग्वान पोतेज पोताना स्वरूप साथे रमे छे, स्री क्रिष्ण करवानी इच्छा थे, तेमने ब्रह्मन नू रूप धारन करी, ब्रह्मलोक मा पोहची गया, नो कोरेने कह्यूं, आलेक नकली ब्रह्मा बधे फरेल छे, त्याही आवे, तो तेने पीत जू, आ खरूं के ते खरूं, एम विचार करताया करताया, ब्रह्मलोक मा आवया, त्य आख बंद करीने जोयू, हवे यहांने भान थे जोचे, सर्व गोप बाढको अने वाच्रडों मा यहांने हवे, श्री कृष्णना दर्शन थया चे, पर ब्रह्मना दर्शन थया चे, ब्रह्मा आजी ने पोताने भुल समझाई, बाल कृष्णनी परिक्षा करवा जाता, आ आने हुन आपास्थरों, नारायन एज स्री कृष्ण चे, आजोय ब्रह्मा जी स्तूती करवा लागया, ब्रह्मा जीनी आ स्तूती अदभूत चे, ए गन्ष्याम, तमारा स्याम शरीर पर पितांबर विद्यूत समान चमके चे, तान मा चनोठी ना कुंडड चे, न माथे मो पिछनों मुगुट चे, छाती पर वगडाव फुल्नी माडा चे, अने आथमा दैबात नों कोडियो चे, बगलमा लाकडी ने स्रिंग चे, अने कमर, कमरे बेटमा वाश्णी खोशी चे, तमे गोप बाड़नों मधूर वेश्तार्ण करयो चे, तमारा चर्ण पक्ष्मा उ बंदन करू छो, स्रीकृष्ण गंस्याम चे, मेग नों और स्रीकृष्ण नों रंग एक चे, मेग पोते समुद्रनु खारू पाणू पी और लोकोने मिठू मधूर पाणी आपे चे, पोते दुख सहन करी, बिजाने जेसु खापे, एग संत चे, स्रीकृष्ण नना गडा गुंजा माड़ा छे या सोधा मा मोती नी कंठी पेरावे ते कने यो बिजाबार कोने आपिदे औने गुंजा नी माड़ा पोते गड़ा मा धारण करी औने घरे लावे लागाने गुंजा मारा अतिशय प्रिया चे एटले तो स्रिंगार नी समाप्ती गुंजा मारा मा थाये चे थोड़ू आपो छताई गणू माने एनू ना मिश्वर आपो तेम छता ओछू माने एने जीव केवाये चे कल याना मस्तक उपर मोर पीच चे लवकी काम सुखनो त्याग करशो तो भगवान मस्तक उपर तमने पणपद्राव शे ब्रमाधी प्रमात्माने स्तूती करतां करतां कहे चे आज तमारू शरुप छे ते तमारा आज संकल्प थी थायेल चे ते पंच महाभूतो थी बनेलू नथी परमात्मानू शरुप अप्रक्रूतिक अलवकिक छे जीवने जे शरीर मडे चे ते तेना पूर्व जनमना प्रारब्द प्रमाने मडे चे परमात्मा कर्म थी नई पन स्वेच्छाथी शरीर दारण करे चे परमात्मा स्वेच्छाथी के भग्तोनी इच्छाथी प्रगट थाये जे निराकार आनंद हतो तेज निराकार श्वरूपे प्रगट थायो जे आनंद माज श्रीक्रिष्ण रूपे प्रगट थायो जे तेथी श्रीक्रिष्ण आनंद रूपे जे आखो श्वरूप आनंद रूप छे परमात्मानू मुख चरण आथ बधूज आनंद रूप छे परमात्मानू श्वरूप अलवकिक छे अप्राकृत छे भग्वान स्रीकृष्णनी लिला करवा बदल ब्रह्माधी तेमनी पासे माफी मागे छे कहे छे के गर्भमानू बाडक माताने पेटमा लात मारे तो शुमाता तेना उपर गुशे थाचे गुशे थवाने बदले माता तेना थी आनंद पामे छे तेमहे प्रभू मारों कई अपराद थायो होए तो मने शमा कर जो खांड नो आथीके गोडो नथी पन खांड जी छे तेविदरिके निराकार आकार धारन करे तो स्वरुप बदलातू नथी निर्गुण माथी सगुण स्वरुप थैला फ्रमात्मा आनंद रूप हता अने छे भगवान स्रीकृष्णनू संपुर्ण सरीर आनंद मै चे स्रीकृष्णन थी आनंद जरापन जूदो न थी आहो वरजमी गायो तथा स्त्रियोन दन्य चे के जेना दूद ने धावन प्रभुय वाच्रना तथा छोक्राना रूप थै थै अने आनंद थी पिदा चे गोकुड व्रंदावन मा जे जनम्या चे ते महाभाग्य सारी चे हे स्रीकृष्ण ज्या सुदी मनुष्य आपनो भग्त थवा बनतो न थी त्या सुदी जे तेने राग द्वेश वगेरे चोर रूपे रहे चे घर केद खानूं छे अने मोह पग्नी बेडी जेवो छे परंतो भग्त बन्या पचितो ते बदूं बाधक मटी मोक्ष आपनार बनी जाये चे ये मुरारी भग्वानना चरण रूप नवकानो आस्रह करे चे जे मुरारी भग्वानना चरण रूप नवकानो आस्रह करे चे तेने माटे संसार समुद्र बिलकुल छिछरो बनी जाये चे अने विना प्रयासे संसार सागर तरी जायेचे, जे भग्ती वगर गिन्यान मेडवा प्रयत्नो करेचे ते फोत्रा थांडेचे, बर्ती ज मोक्ष पावनारीचे, आम ब्रह्माजी वंदन करी स्तूती करिक्षमा मागेचे, ब्रह्माजी ये भोजनमा भंग करेलो, एकले पूरी थाई, तो अपन ब्रह्मा साथे भग्वान पोल्या न थी, कोईना भोजनमा भंग औने निंद्रामा भंगे महापाप्चे, ब्रह्म लोकुमा बारको सुतेला तेवो एक वर्ष पछी जाग्या, एतले तेमने तो एमज लाग्यों के भोजनननी लिला आज ज थाई एतले अगाशूर नी व्रत नी अगाशूर ना वधनी कथा एक वर्ष पछी गोप बारकोय पूतानी माताओने करी चे, केतला महत्माओ आने ब्रह्म मोहनिवारण लिला कहे चे, त्यारे श्रिदर स्वामी आ लिलानु नाम सर्वोदह लिला राखियो चे, जे आनंद सर्वोदह लिला चे, बिजा आउतारों ए आंसा आउतारों चे, पनरा मने करिष्घ न अवतारों ए परिपूर्ण आउतारों चे श्रिकरिष्ट स्वागि एक एक लिलामा एक एक देवन पराभव करियो चे वत्स लिलामा ब्रह्मानू अभिमानू तार्यों, गोवर्धन लिलामा इंद्रनू अभिमानू तार्यों, राष लिलामा कामनू अभिमानू तार्यों, कने यो सात वर्ष नो ठयो, त्यारे एक दिवस कने यो माने कहये छे, मा अवे उं मोतो ठेई गयो, अवे उं गायोत्य राजवा जाओं या सोधा है सांधिले रूशी ने पूछिऊं लाला ना जन्माक्सर जोई तेने गोपाड बनावानू मूरत जोई आप। माडा पेरावी और मिठाई खवडावी छे गायोई आसिर्वादाप्या मारा लाला नो जैजे कार्थाओ जैजे कार्थाओ बाल क्रिष्ण भगवान की जै भागवत भगवान की जै अच्चुतम्तिशवं किष्ण दामोतर रामिन्हारायरं वाशुदेवं हरी अच्चुतम्तिशवं किष्ण दामोतर रामिन्हारायरं वाशुदेवं हरी ओन कहते हैं भगवान आते नहीं जिए अच्चुतम्तिशवं रामिन्हारायरं ओन के लाववान के लाववान हरी ऑन्यारा अच्चुतम्तिशवं हरी ओन के लाववान आते हैं वाववान.